Mafia Atiq Ahmed और उसके भाई अशरफ की हत्या के बाद उसके परिवार की मुश्किलें बढ़ गई हैं। अतीक के परिवार के जितने भी लोगों ने उसके काले कारोबार में उसका साथ दिया, उन सब पर पुलिस ने तेजी से कार्रवाई की है और सबको अपने शिकंजे में ले लिया है। अतीक के जुर्म की दुनिया में उसकी घर की महिलाओं ने भी बढ़ चढ़कर उसका साथ दिया, शायद ये सोचकर कि उनका ये काला कारोबार इसी तरह से फलता और फूलता रहेगा और वो कभी भी पुलिस के गिरफ्त में नहीं आएगी। लेकिन कहते हैं कि जैसी करनी वैसी भरनी, वही हुआ अतीक और उसके परिवार के साथ। जैसा कि cm yogi ने सत्ता संभाली, उनकी उल्टी गिनती शुरू हो गई। cm yogi ने साफ तौर पर यह कसम खा ली कि यूपी के जो तमाम माफिया हैं उनको मिट्टी में मिलाकर ही दम लेना है और उसके बाद शुरू हुआ cm yogi का एक्शन प्लान। खैर, अतीक और अशरफ की हत्या के बाद उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी इनकी बेगमें भी फरार है। इतना ही नहीं, अतीक के साथ उसकी साये की तरह रहने वाली उसकी बहन Ayesha Noori भी फरार चल रही है। लेकिन अब पुलिस ने Ayesha Noori पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है और बड़ी कार्रवाई भी की है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। इस खास प्रोग्राम पर्दाफाश में आपका स्वागत है। पर्दाफाश में आज पर्दा उठाएंगे अतीक की बहन Ayesha Noori के कारनामों से और बताएंगे कि क्यों आयशा अपने भाई अतीक को एकदम से अकेला कभी नहीं छोड़ना चाहती थी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। माफिया अतीक की बहन के खिलाफ कड़ी कार्रवाई, Ayesha Noori के घर पर लगा कुर्की का नोटिस। उमेश पाल हत्याकांड में आरोपियों की मदद का आरोप। आयशा ने Meerut में की थी गुड्डू मुस्लिम से मुलाकात। प्रयागराज के उमेश पाल हत्याकांड में फरार चल रही Mafia Atiq Ahmed की बहन Ayesha Noori के खिलाफ Prayagraj police ने कार्रवाई की है। Prayagraj police ने नौचंदी के भवानी नगर स्थित उसके घर पर कुर्की की कार्रवाई का नोटिस चस्पा किया है। बता दें कि पुलिस आयशा के पति डॉक्टर अखलाक को पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है। दरअसल अतीक के बहनोई डॉक्टर अखलाक और बहन Ayesha Noori पर हत्या के आरोपियों को शरण देने का आरोप है। इस मामले में 2 अप्रैल को एसटीएफ की लखनऊ टीम ने अखलाक को गिरफ्तार किया था। उसे उमेश पाल हत्याकांड में साजिश का आरोपी बनाया गया था। अखलाक और उसकी पत्नी पर आरोपियों की मदद करने का आरोप है। अखलाक के घर का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया था। उसमें उमेश पाल हत्याकांड का आरोपी बमबाज गुड्डू मुस्लिम घर आता दिखाई दिया था।
तभी से Ayesha Noori फरार चल रही है। बता दें कि प्रयागराज में 24 फरवरी को राजू पाल हत्याकांड के गवाह उमेश पाल और उनके दो गनर्स की दिन दहाड़े हत्या कर दी गई थी। उमेश पाल पर फायरिंग और बम से भी हमला किया गया था। इस मामले में Prayagraj police ने कई लोगों को आरोपी बनाया था। इसमें ही Meerut के भवानी नगर के रहने वाले अतीक के बहनोई अखलाक और बहन आयशा पर गुड्डू मुस्लिम को पनाह देने का आरोप लगा था। बता दें कि गुड्डू मुस्लिम Mafia Atiq Ahmed का सबसे करीबी था। उसे बम बनाने का एक्सपर्ट माना जाता है। प्रयागराज का शूटआउट गवाह है कि गुड्डू मुस्लिम कैसे बमों से खेलता था। जिस गुड्डू मुस्लिम पर अतीक और अशरफ के सबसे ज्यादा भरोसा करने की बात सामने आती है, वो कहां गायब है, ये सवाल यूपी पुलिस के लिए किसी पहेली से कम नहीं है। जानकारी के अनुसार गुड्डू मुस्लिम पहले अतीक के गैंग में नहीं था। महज 15 साल की उम्र में उसने छोटी-मोटी चोरियों से अपराध की दुनिया में कदम रखा। कुछ समय बाद बाहुबलियों की पनाह मिलने के बाद उसने बम बनाना शुरू किया। धीरे-धीरे वो उत्तर प्रदेश के साथ-साथ बिहार के कई गिरोहों के बीच बमबाज के नाम से मशहूर हो गया। देखते-देखते उत्तर प्रदेश में होने वाले हर बड़े आपराधिक मामले में गुड्डू मुस्लिम का नाम भी जुड़ने लगा। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं Atiq Ahmed की बहन Ayesha Noori की। बता दें कि Ayesha Noori के फरार होने के बाद से उससे जुड़ी कई खबर सामने आई, जिसमें से एक बकरीद के समय चर्चा का विषय बनी रही। दरअसल उमेश पाल हत्याकांड मामले की आरोपी Ayesha Noori की जानकारी निकलकर सामने आई, जिसमें यूपी पुलिस के हाथ Ayesha Noori और उसकी एक बेटी मंताशा की तस्वीरें हाथ लगी थी। इस तस्वीर में आरोपी आयशा एक बकरे के साथ नजर आ रही थी, उसकी बेटी भी बकरों के साथ ही नजर आई। ऐसे में दावा किया गया कि मां बेटी बकरीद मना रही है। आयशा और मंताशा की तस्वीरें सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल होने लगी। बता दें कि यूपी पुलिस को ऐसे इनपुट मिले थे जिसमें बताया गया था कि Ayesha Noori और उसकी बेटी दिल्ली एनसीआर में कहीं छिपी हुई है। सूचना मिलने के बाद यूपी पुलिस की टीमें दिल्ली में सर्च ऑपरेशन के लिए गई थी, जहां पुलिस को कुछ लोकेशन पर मां बेटी के छुपे होने के हाइडआउट मिले थे, लेकिन इस बार भी Ayesha Noori पुलिस के हाथ नहीं लगी। लेकिन खबर सामने आई कि Ayesha Noori ने अपने भाइयों की हत्या की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। साथ ही अतीक के बेटे असद के एनकाउंटर को भी संदिग्ध बताते हुए जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल कर दी है। Ayesha Noori ने अपनी याचिका में सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज की अध्यक्षता में जांच आयोग बनाने की मांग की। वहीं आयशा का आरोप था कि अतीक अशरफ की हत्या में सरकार का हाथ है। आयशा ने राज्य सरकार पर माफिया अतीक परिवार के उत्पीड़न का आरोप भी लगाया था।
अब वक्त हो चला है इस बात से पर्दा उठाने का कि आखिर Ayesha Noori अपने भाई अतीक को अकेला क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी। तो बता दें कि आयशा अपने भाई अतीक से बहुत प्यार करती थी और इसका अंदाजा जब एक खबर सामने आई तब लगाया गया। दरअसल उमेश पाल अपहरण केस में बाहुबली नेता Atiq Ahmed को गुजरात की साबरमती जेल से प्रयागराज की नैनी जेल ले जाया जा रहा था, तो पूरे रास्ते अतीक की बहन आयशा साये की तरह साथ रही। आयशा पुलिस के काफिले के पीछे पीछे चल रही थी। आयशा का कहना था, भाई की तबीयत ठीक नहीं है, उनका एनकाउंटर हो सकता है। इतना ही नहीं, आयशा ने आशंका जताई कि दूसरे भाई Ashraf Ahmed को बरेली जेल से लाया जा रहा है और उसका भी एनकाउंटर हो सकता है। कहते हैं कि यह पहली बार नहीं था जब आयशा अतीक की मदद के लिए ऐसे सामने आई और उसके साथ खड़ी थी। जब जब अतीक पर कानूनी कार्रवाई का खतरा सताता था तो आयशा हमेशा उसके साथ खड़ी नजर आई। बता दें कि आयशा अपने पति के साथ आगरा में रहती थी। कहा जाता है कि वो एक आलीशान और ऐशो आराम की जिंदगी जीती थी। इसके पीछे Atiq Ahmed की दौलत और रुतबा था और जब भी Atiq Ahmed या उसके बेटे फरारी काटते थे तो सिर छिपाने के लिए आयशा के घर ही पहुंचते थे। लेकिन उमेश पाल हत्याकांड में एक नया मोड़ सामने आ गया जब Mafia Atiq Ahmed की बहन Ayesha Noori को भी उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी बना दिया गया। पुलिस ने बताया कि Ayesha Noori ने हत्याकांड में शामिल एक नामजद आरोपी को भगाने में मदद की थी। पुलिस ने उमेश पाल हत्याकांड में यह बड़ा खुलासा किया था। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार Prayagraj police को जांच में पता चला कि माफिया अतीक की बहन आयशा ने शूटर गुड्डू मुस्लिम को शहर से भागने में मदद की थी, जिसके बाद पुलिस आयशा की गिरफ्तारी के लिए पूरी तरह से तैयार थी, क्योंकि इस हत्याकांड में अब उस पर भी आरोप लग गए थे। बता दें कि Ayesha Noori और उसके पति डॉक्टर अखलाक अहमद ने 5 मार्च को गुड्डू मुस्लिम से उनके Meerut स्थित घर पर मुलाकात की थी। आयशा ने गुड्डू मुस्लिम को भगाने में मदद करने के लिए आर्थिक रूप से उसकी सहायता भी की थी। लेकिन इसके बाद अगले दिन 6 मार्च को Ayesha Noori अपनी बेटी उजनैला नूरी के साथ प्रयागराज पहुंची थी। गुड्डू मुस्लिम की पत्नी zainab Fatima और बेटी के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में आयशा ने दावा किया था कि उनके भाई Atiq Ahmed और अशरफ निर्दोष हैं और उनकी जान को खतरा है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान माफिया की बहन आयशा ने कुछ सीनियर पुलिस अधिकारियों पर मुठभेड़ों की साजिश रचने का आरोप भी लगाया था।
फिलहाल Atiq Ahmed की बहन Ayesha Noori Umesh Pal मामले में आरोपी बनाए जाने के बाद फरार चल रही है, जिसके बाद पुलिस ने इसकी तलाश और भी तेज कर दी है। और अब तो Prayagraj police ने नौचंदी के भवानी नगर स्थित उसके घर पर कुर्की की कार्रवाई का नोटिस चस्पा किया है। देखने वाली बात यह है कि आखिर माफिया अतीक की बहन Ayesha Noori कब तक पुलिस की गिरफ्त में आती है। फिलहाल पर्दाफाश में इतना ही। आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।